हेलो बच्चों, आप लोग कैसे हो? मैं आशा करता हूं कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे। आज मैं आप लोगों को एक बहुत ही बेहतरीन मैथ बताने जा रहा हूं, जिसे आप लोग ध्यान से देखेंगे। Cube root, घनमूल, किसी भी संख्या का Cube root हम लोग कैसे निकालते हैं। यहाँ क्वेश्चन ये है, find cube root of 125। इसे हम लोग कैसे लिखेंगे? आपको इस तरीका से लिखना होगा, 125 का Cube root निकालना है तो। इसके बाद 125 के जगह पर आप क्या लिखेंगे? आपको 125 का प्राइम फैक्टराइजेशन करना होगा। जैसे 5 से यह कितने बार में डिवाइड होगा? 25 बार में। और 5 से 25 5 बार में, और 5 से 5 1 बार में। तो हम लोग 125 की जगह पर लिख सकते हैं 5 गुना 5 गुना 5। यहाँ पर देखें 5 का गुना कितने बार है? 3 बार। तो आपको लिखना होगा 5 का पावर 3। जब आप यह क्यूब रूट्स को आप हटाएंगे तब इसके बदले में आपको क्या लिखना होगा? 5 का पावर क्यूब का होल पावर 1/3। जब क्यूब रूट्स आप हटाएंगे तो इसके बदले आपको लिखना होगा 1/3। इसके बाद हम लोग क्या करेंगे? 5 का पावर 3 गुना 1/3। ऐसा हम लोग क्यों लिखते हैं? तो आप जानते होंगे एक फॉर्मूला x का पावर m का होल पावर n रहता है, तो इसके बराबर क्या होता है? x का पावर m n। यह दोनों पावर के बीच आपस में गुना हो जाता है। सेम तरीका से यहाँ आपको करना होगा। यहाँ देखिए 5 का पावर 3 है का होल पावर 1/3 है, तो ये दोनों पावर के बीच में गुना हो जाएगा। और 3 और 3 कट जाएंगे तो क्या होगा? 5 का पावर 1 बराबर 5। इस प्रकार 125 का क्यूब रूट्स कितना हो गया? 5। एक प्रश्न और मैं आप लोगों के लिए सॉल्व करता हूं, इसके बाद आप लोग फुल ट्रेंड हो जाएंगे। Find cube root of 343। तो सबसे पहले आपको इसे लिखना होगा इस तरीका से 343 और क्यूब रूट्स का साइन देना होगा। इसके बाद आपको क्या करना होगा? अब 343 के जगह पर आप क्या लिखेंगे?
लिखने के लिए सबसे पहले तो भाई आपको प्राइम फैक्टराइजेशन करना होगा। यह 343 दो से डिवाइड नहीं होगा, तीन से भी नहीं होगा, पाँच से भी नहीं होगा, या डिवाइड किससे होगा? सेवन से। सात से डिवाइड करके देख ले, सात चौक अट्ठाईस और सतनवा तिरसठ, सात सत्ते उनचास, सात एकम सात। आपको 343 के जगह पर लिखना होगा, क्या लिखना होगा? सेवन गुना सेवन गुना सेवन। और यहाँ पर देख लें सेवन कितने बार गुना के रूप में है, तीन बार, तो आपको लिखना होगा सेवन का पावर थ्री। जब हम लोग क्यूब रूट्स का साइन हटाएंगे तब इसके बदले में आपको लिखना होगा पावर वन बटा थ्री। अब क्या करते हैं हम लोग, ये दोनों पावर के बीच में गुना हो जाएगा, तीन गुना वन बटा थ्री, ये तीन और ये तीन कट गया तो कितना आएगा सेवन का पावर वन और इसका वैल्यू सेवन। इस प्रकार 343 का Cube root कितना हो गया सेवन। मैं आशा करता हूं कि आप लोगों को आज का यह मैथ बहुत पसंद आया होगा। मैं इस तरह का मैथ अपने चैनल के माध्यम से बच्चों को अक्सर बताते रहता हूं, इसलिए यदि आप लोग मेरे चैनल पर नए होंगे तो मेरे चैनल को एकदम निश्चित सब्सक्राइब कर लें, प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, ताकि आप लोग फ्री में निःशुल्क इस तरह के वीडियो देखते रहें और फ़ायदा उठाते रहें। आप सभी स्टूडेंट एवं दोस्तों को वीडियो देखने के लिए मैनी मैनी thanks. जय हिंद, जय झारखंड।